हमारा चैनल आपके जीवन को आनंदमय बनाने के लिए है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। Alibaba और 40 डाकू बदले की प्यास लिए डाकुओं का सरदार शहर लौट आया और सौदागर ख्वाजा हसन बन गया। सही है, रोश ने हामी भरी, लेकिन ये अरेबियन नाइट्स किस्सा प्यार के बारे में नहीं, ये दास्तां दर्द की है। दर्द जो गुस्से में बदल गया, गुस्सा जो नफरत में तब्दील हो गया, नफरत जिसे जोता जाना चाहिए, सड़ने के लिए छोड़ नहीं देना चाहिए। देखो ना, गुस्सा बहते पानी की तरह है, जब तक बहता रहे तब तक उससे कोई दिक्कत नहीं है। नफरत ठहरे पानी की तरह है, वो गुस्सा जिसे महसूस करने की आज़ादी तुमने खुद को नहीं दी, जिसे बहने की आज़ादी नहीं, पानी जो तुमने एक जगह इकट्ठा कर लिया और भूलने के लिए छोड़ दिया। ठहरा पानी गंदा हो जाता है, बदबूदार, बीमारी भरा, जहरीला, खतरनाक। ये है नफरत तुम्हारी, इसे नासूर बनने को ऐसे छोड़ नहीं सकते हम, इसे कुछ और बनना बाकी है, इसे बहाना होगा, रास्ता दिखाना होगा, नहीं तो ये जिंदगी को ही संक्रमित करने लगेगी, उसे ही लीलने लगेगी। हर जिंदगी में आते हैं दर्द और नुकसान, ये पैकेज डील में ही है। सरदार में कमी ये थी कि वह महसूस बड़ी शिद्दत से करता था और चीज़ों को जाने देने का हुनर नहीं रखता था। वो मेरी तरह था, ज़रूरत से ज़्यादा भावुक, ज़रूरत से ज़्यादा स्वाभिमानी। अपने काम पर गर्व और उसके लिए जुनून ज़रूरी है, सफलता के लिए वो अच्छे हैं, लेकिन जुनून एक भयानक जाल हो सकता है और दर्प एक भयानक दोष। जैसे उनसे कामयाबी मिलना तय है, वैसे ही उनसे नाकामयाबी भी तय है। लोग सोचते हैं कि हिकारत बुरी बला है, लेकिन ये फायदेमंद हो सकती है, लालच की तरह। अगर सरदार लालची होता तो बकाया खजाना लिए सलामती से अब निकल सकता था, जिंदा रह सकता था, पहले से कहीं ज्यादा रईसी से उसे निकल लेना चाहिए था। लेकिन अपनी त्रासदी में उसे कोई उपहार न मिला, सिर्फ अपराध भाव मिला। मान और शर्म ने उसे आगे बढ़ने से रोक दिया और फिर वो कटिबद्ध हो गया बदले के लिए, अपने मुर्दा भाइयों के जुर्म के रास्ते पर साथ चले अपने गुजरे साथियों के लिए। रोश ने रुककर चारों ओर देखा, कोई और आपत्ति नहीं हुई। उसने कथा आगे बढ़ाई। जब उसके दिमाग पर छाई बदली छटी तो सरदार ने मामले पर सोचना शुरू किया। हालांकि उसे अभी भी इल्म न था कि कैसे उसका पूरा गिरोह एक झटके में काबू कर लिया गया और कैसे वे सब हलाक हुए, पर एक बात शीशे की तरह साफ थी, उसे alibaba को मारना होगा। स्वाभिमान बदला चाहता था और ये करना भी उसे अभी होगा, जबकि जख्म ताज़ा था। न्याय में देरी अन्याय होती है, alibaba को तो जाना ही पड़ेगा, इसलिए भी कि वह उनका जादुई राज जानता था। नहीं तो कैसे वो और जिस आदमी के टुकड़े उन्होंने गुफा में पहले किए थे उनके खुफिया अड्डे में घुस पाते और उनका खजाना चुरा पाते। जिंदा छोड़ने पर तो उनकी बाकी दौलत में सेंध लगाने उसका लौटना तय ही था। अपनी गुफा में एक रात आराम करने और काफी सोच लेने के बाद सरदार ने शहर लौटने का फैसला किया। अपना अगला हमला बेहतर प्लान करने के लिए उसे अपने दुश्मनों के बारे में और सुराग चाहिए थे। एक ही रात में इतने कत्लों की खबर अब तक हाकिम तक पहुंच गई होगी, सोचकर उसे कुछ तसल्ली हुई। alibaba को शायद अब तक गिरफ्तार करके सजा सुना दी गई होगी, उसकी जायदाद जब्त और घर गिरा दिया गया होगा। इस सब के शहर में खूब चर्चे होने चाहिए।
सरदार अगली सुबह जल्दी उठ गया। एक नया हुलिया बनाकर वह अपने घोड़े पर सवार हो शहर में लौट आया। एक कारवां सराय के आगे उतरकर वह सीधा सराय के मालिक के पास गया और गपशप करने लगा। सराय के मालिक ने भी खुशी से हालचाल बांटे, लेकिन जिन मामलों में सरदार की गुप्त दिलचस्पी थी उनके बारे में कोई खबर न थी। सरदार समझ गया कि उसका मुकाबला एक काया दुश्मन से था। न सिर्फ alibaba ने कामयाबी से उसके खजाने को ही ठिकाने लगाया था और इतनी जानें तबाह की थीं, बल्कि ये सब उसने बिना खुद के किसी माली नुकसान के और बिना कोई शक पैदा किए अंजाम दिया था। इस चंट के हाथों में न पड़ने के लिए मुझे अपने पूरे होशो हवास की जरूरत पड़ेगी, सरदार ने सोचा, या फिर अपने भाइयों का बदला लेने से पहले मैं खुद ही मिट जाऊंगा। वह बाजार की ओर निकल गया, खाना खाया और स्थानीय लोगों के बीच घूमने लगा। इधर उधर बेमकसद घूमते हुए उसे कासिम की दुकान दिखी, जहां उसका बेटा अब कारोबार कर रहा था। हालांकि सरदार को ये नहीं पता था कि ये जवान सौदागर alibaba का भतीजा है, फिर भी वह उसे एकदम पहचान गया, क्योंकि जब उसने alibaba के यहाँ रात गुजारने को शरण ली थी तो इस नौजवान को उसने वहां रहते हुए देखा था। इस युवा व्यापारी के स्टोर के बगल में किराए के लिए एक दुकान खाली थी। कैसी खुशकिस्मती, सरदार ने सोचा, शायद यही वो मौका है जिसकी मैं तलाश में हूँ। उसने दुकान के मालिक से थोड़ा मोल भाव किया और दुकान भाड़े पर ले ली। अगले कुछ दिनों में उसने अपनी खजाने से भरी गुप्त गुफा से बेहतरीन चीजें और माल लाकर दुकान भर दी और ख्वाजा हसन के नाम से कारोबार करने लगा। अपने सभी पड़ोसी दुकानदारों से उसने जल्दी ही दोस्ती गांठ ली, जिनमें कासिम का बेटा भी शामिल था, जिसके साथ वह हर वक्त खास तौर पर बड़ी दरियादिली और गर्मदिली से पेश आता। कुछ दिन बाद alibaba दुकान का नियमित मुआयना करने आया, ये देखने की धंधा कैसा चल रहा है। हसन ने उसे देखा और तुरंत पहचान लिया। alibaba के चले जाने के बाद हसन कासिम की दुकान पर गपशप करने के बहाने आया। मुझे उस बुढ़ू जैसे गाहक कतई पसंद नहीं, उसने कहा, ये लोग वक्त बहुत बर्बाद करते हैं, देखनी हर चीज़ है, लेनी कभी कुछ नहीं। अगर वो मेरी दुकान पे कभी चढ़ा तो मैं तो उसे बाहर कर दूंगा। ओह, वो भतीजा हंसा, वो ग्राहक नहीं थे, चचा है मेरे, मेरे वालिद के भाई और इस दुकान के मालिक। ओह, हसन ने खीसे निपोर कर जरा शर्मिंदगी का नाटक किया, माफी चाहता हूँ, चोट पहुंचाने का कोई इरादा नहीं था। चोट पहुंची भी नहीं, कासिम के बेटे ने उसे तसल्ली दी और फिर दोनों खिलखिला उठे। दोनों के बीच दोस्ती तेजी से बढ़ चली। खाली वक्त में दोनों अक्सर साथ बैठकर देर तक बतियाते। हसन आदतन उसे छोटे छोटे तोहफे देता रहता और वे दोपहर का खाना भी अक्सर साथ बैठकर खाने लगे। हसन रईसी से जीता था, उसकी पोशाक हमेशा महंगी होती, उसका खाना हमेशा लजीज। हालांकि कासिम का लड़का ख्वाजा हसन की उदारता का बदला पूरी तरह नहीं चुका पाता था। हसन को इससे कोई गिला न था, देता वो खुलकर था, बदले में कुछ चाहे बिना।
फिर भी बीतते वक्त के साथ कासिम के बेटे के मन में उसके नजराने लौटाने का एहसास जोर मारने लगा। उसने अपने चाचा से बात की। एक अमीर सौदागर से अपने भतीजे के बढ़ते ताल्लुकात को पुख्ता करने के लिए alibaba ने खुशी से उसका साथ दिया। यारी तो वैसे भी बड़ी चीज़ होती है। alibaba ने मशवरा दिया कि हसन को अगली जुम्मेरात दावत पर अपने घर बुला लिया जाए, एक शानदार दावत का इंतजाम किया जाए। नाच गाने के साथ दौलतमंद व्यापारियों से उसकी दोस्ती की काबिलियत और एक अमीर का उसका रुतबा साबित करने के लिए ज़रूरी शान शौकत की भी नुमाइश की जाए। कासिम का बेटा शुक्रगुजार हो गया। उसने बड़े जोशो खरोश से हसन को न्योता दिया। हसन ने बड़े खुलूस से उसकी दावत कबूल कर ली। शुक्रवार का कारोबार खत्म करने के बाद दोनों आदमियों ने अपनी अपनी दुकानों को ताला लगाया और रात के खाने के लिए साथ साथ alibaba के घर चल दिए।